Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करने वाले हैं Kleen theorem के बारे में। तो जो स्टीफन क्लीन थे वो आपके लिए कुछ बातें बता के गए और उन बातों को पढ़ना है और इस थ्योरम को देखना। बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है सेवन मार्क्स के क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक। तो Stephen Kleene state that equivalence, किसके बारे में? इक्विवेलेंसी के बारे में बात की है, किसकी? रेगुलर लैंग्वेजेस और इनके रिगार्डिंग मशीन्स। मशीन कौन सी हो सकती हैं? फाइनाइट ऑटोमेटा। ये मशीन है, फाइनाइट ऑटोमेटा के बारे में हमें बात करनी है, ठीक। तो सबसे पहली बात है कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ Kleen theorem, इसको दो पार्ट्स में देखा गया है। सबसे पहले पार्ट में क्या देखा है कि if a language is regular, if a language is regular, यदि कोई लैंग्वेज क्या है, रेगुलर है, तो it can accepted by a finite automata. अगर कोई लैंग्वेज रेगुलर है तो वो एक्सेप्ट होगी फाइनाइट ऑटोमेटा द्वारा। और सेकंड बात है, if a language is accepted by finite automata then it is regular, यानी कि अगर कोई लैंग्वेज फाइनाइट ऑटोमेटा जो है एक्सेप्ट कर रहा है तो उसके रिगार्डिंग वो क्या होगी, रेगुलर होगी। रेगुलर कह सकते हैं या that is आप शॉर्ट फॉर्म में जान सकते हैं कि रेगुलर एक्सप्रेशन, रेगुलर एक्सप्रेशन, ठीक। तो वन बाई वन हम इन दोनों स्टेट, स्टेटमेंटों को प्रूव करेंगे और देखेंगे। तो पहला स्टेटमेंट है if a language is regular तो it can accepted by a finite automata. तो प्रूफ करते हैं इसका। सबसे पहले हम इसके लिए इसको यूनिट लेंथ के लिए प्रूव करते हैं, क्या कि ये यूनिट लेंथ पे काम कर रहा है ये बात, यानी कोई हम ऐसी यूनिट लेंथ की कोई एक स्ट्रिंग या कोई भी ऐसा कोई स्पेशल सिंबल लेंगे जो रेगुलर होगा, रेगुलर लैंग्वेज का पार्ट होगा। अगर वो रेगुलर लैंग्वेज का पार्ट होगा तो इसके रिगार्डिंग फाइनाइट ऑटोमेटा होगा। देखिए नल, फाई और कोई भी एक यूनिट सिंबल, कोई भी एक यूनिट सिंबल आप लेट सपोज ए लिया है हमने, ठीक है। तो जो फाई है, फाई के रिगार्डिंग हमने जो DFA पहले भी एक आध बार डिजाइन किए हैं, उसमें क्या होता है कि जस्ट आप जो इनिशियल स्टेट होती है, इनिशियल स्टेट से आप जो फाइनल स्टेट की तरफ मूव ही ना करें तो वो कभी कोई उस इनपुट को एक्सेप्ट करेगा ही नहीं, ठीक। और नल का तो सिंपल है, इनिशियल और फाइनल स्टेट के बीच में नल को नल के साथ एसोसिएट कर दीजिए, ठीक। और यूनिट लेंथ में क्या है, मानिए एक ए है सिंपल, और उस ए को एक्सेप्ट कराना, एक्सेप्ट कराने के लिए क्या है, एक इनिशियल स्टेट एक फाइनल स्टेट, ठीक। ए एक्सेप्ट हो जाएगा। ये मशीन हमेशा सिंगल ए को एक्सेप्ट करेगी, ये मशीन नल को एक्सेप्ट करेगी और ये मशीन कभी कुछ एक्सेप्ट करेगी नहीं। तो ये तीनों बातें थी यूनिट लेंथ के लिए थी, ठीक। अब इनके, अब बात इनसे आगे बढ़ के क्या है, यूनिट लेंथ से वैल्यू ग्रेटर देन, यानी कि जो अब जो हमारी जो लैंग्वेज होगी उसके रिगार्डिंग, जो रेगुलर लैंग्वेज के रिगार्डिंग कोई भी स्ट्रिंग होगी, अब उसकी लेंथ मोर देन वन है। भैया कोई बात जब वन के लिए प्रूव है तो वो मोर देन वन के लिए भी प्रूव होगी, ठीक। तो जो मोर देन वन के लिए हमने बात की है, ए प्लस बी के लिए बात की है, ए प्लस बी के लिए। तो ए प्लस बी के लिए करा क्या है कि आप ए के लिए एक सिंगल मशीन डिजाइन करेंगे पहले, जैसे क्यू वन है यहाँ पे, यहाँ साइड में कर देता हूँ मैं, Q one A Q F पे चला गया, ठीक। एक बी के लिए कर लीजिए, ठीक। अब इनको हमें कंबाइन करके, तो कंबाइन करने के लिए हमने देखा था इनको with the help of null की सहायता से हम जोड़ देते थे हमेशा। जब नल की सहायता से तो दो फाइनल स्टेट तो हो नहीं सकती किसी मशीन के अंदर, भैया दो जगह तो स्पेशल आउटपुट एक्सेप्ट हो नहीं सकता, तो इनको भी नल की सहायता से ऐड कर देंगे और एक क्यू एफ डैश तैयार कर लेंगे, ठीक, इसके रिगार्डिंग। तो ये क्या है, ये पहला जो पूरा कंटेंट है ये आपकी पहले बात के बारे में जो, जो है कि if a language is regular तो it can accepted by a finite automata, ठीक। तो देखा हमने यूनिट लेंथ के रिगार्डिंग भी फाइनाइट ऑटोमेटा जनरेट हो रहे हैं। अब बात यूनिट लेंथ से बढ़कर की तो उसके रिगार्डिंग भी फाइनाइट ऑटोमेटा जनरेट हुआ, ठीक। अब बात करते हैं second, if a language is accepted by finite automata then it is regular. Let us हमारे पास कोई फाइनाइट ऑटोमेटा है कुछ इस प्रकार का, ठीक। तो I hope इतने सारे वीडियो लेक्चर्स आ चुके हैं तो कम से कम आप इसके रिगार्डिंग एक रेगुलर एक्सप्रेशन तो इजीली जनरेट कर ही लेंगे। तो मुझे बताने की ऐसी खासा कोई ज़रूरत लग नहीं रही कि ये मैंने कहाँ से लिखी है। अब आपने देखा कि ये कोई मशीन थी, इस मशीन के रिगार्डिंग ये मशीन क्या एक सिंगल ए को एक्सेप्ट कर रही थी। जो इसकी लीस्ट स्ट्रिंग थी कि ये एक यूनिट लेंथ सिंगल ए को एक्सेप्ट जरूर करेगी, ठीक। तो भाई कर रही है ये यूनिट लेंथ सिंगल ए को एक्सेप्ट। इसके रिगार्डिंग क्या रेगुलर एक्सप्रेशन जनरेट नहीं हुई? आप देख सकते हैं इसके रिगार्डिंग एक रेगुलर एक्सप्रेशन जनरेट हो चुकी है, ठीक। तो ये आपका सेकंड प्रूफ। तो Kleen theorem के बारे में इतना बहुत है, इतना पर्याप्त है सेवन मार्क्स के लिए, जितना आप ये जितना मैंने बताया है इतना आप लिख के आते हैं, स्टेप बाय स्टेप करते हैं तो ये पर्याप्त है Kleen theorem में इतना, ठीक।
अभी हमने Kleen theorem देखा, तो Kleen theorem एक अलग टॉपिक है। अभी कुछ एक दो छोटे छोटे से न्यूमेरिकल मैं आपको बताता हूँ। ये कभी ऐसा सेवन मार्क्स के क्वेश्चन में पार्ट्स की फॉर्म में आ जाते हैं कि ए पार्ट में ये, बी पार्ट में ये, इनके रिगार्डिंग रेगुलर एक्सप्रेशन लिखिए। तो जस्ट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक, वो क्वेश्चन है, sorry. Write a regular expression for all string containing odd number of zero. मतलब कि आपको एक ऐसी रेगुलर एक्सप्रेशन लिखनी है। अब ऐसा स्टेटमेंट आएगा, समझ रहे हैं ना, कोई डायग्राम, कोई ट्रांजिशन ग्राफ या कोई भी N F A, D F A ऐसा कुछ नहीं बना के दे रखा होगा, डायरेक्टली एक स्टेटमेंट दे रखा होगा और उस स्टेटमेंट के रिगार्डिंग आपको क्या है, रेगुलर एक्सप्रेशन लिखनी है। ठीक ठीक इसी प्रकार write a regular expression for all string containing odd number of zero. एक रेगुलर एक्सप्रेशन लिखनी है और स्ट्रिंग कैसी होगी उसकी कि उसमें ऑड नंबर ऑफ जीरो होंगे। ठीक, ऑड नंबर ऑफ जीरो यानी कि सिग्मा की फैमिली पता चल गई आपको, क्या जीरो वन ही हो सकते हैं। और उन जीरो वन में भी जो स्ट्रिंग कौन कौन सी फाइनाइट ऑटोमेटा एक्सेप्ट करेगा, जहां पर ऑड नंबर ऑफ जीरोज होंगे। ठीक, तो एक तो कई सारे मतलब दो मेथड देखे हैं हमने कि एक तो डायरेक्टली आप ऐसे लिख सकते हैं, ये नहीं है इसकी। ठीक, सबसे पहले क्या है, डायरेक्टली लिखेंगे तो एक उसको गलत होने के चांसेस रहते हैं। ये इसकी रेगुलर एक्सप्रेशन नहीं है, आप इस पर ध्यान ना दें। तो आप क्या है, आप एक ऑड नंबर ऑफ जीरो के रिगार्डिंग फाइनाइट ऑटोमेटा डिजाइन करिए। तो सबसे पहले जो लीस्ट स्ट्रिंग होगी, क्या सिंगल जीरो ऑड नहीं है? सिंगल जीरो ऑड है, तो हमने उसको एक्सेप्ट करा दिया सिंगल जीरो को। अब सिंगल जीरो से पहले वन कितने भी हो सकते हैं, बाद में भी वन कितने हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जीरो के तुरंत बाद जीरो एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए। क्या ऐसी कोई स्ट्रिंग एक्सेप्टेड होगी? नहीं होगी। जीरो जीरो एक्सेप्टेड है नहीं, लेकिन ऐसी स्ट्रिंग जरूर एक्सेप्टेड होगी, जीरो जीरो एंड जीरो। ठीक, ये क्या है, हमने एक DFA डिजाइन कर दिया इसके रिगार्डिंग। अब आपने देखा कि इसके रिगार्डिंग जो DFA हमने डिजाइन किया, अब इसके रिगार्डिंग हमें क्या है, रेगुलर एक्सप्रेशन जनरेट करनी है। अब यहाँ से क्या होगा, एक लूप जनरेट हो रहा है, जीरो से आए और जीरो पे खत्म हो गई स्ट्रिंग। तो इस सारी की सारी वैल्यू को क्या है, इस वाली स्टेट पे स्टोर कर दीजिए। तो इस वाली स्टेट पे स्टोर करने के लिए जीरो, ये सेल्फ लूप है तो स्टार में आएगा वन स्टार जीरो, इस पर स्टोर कर दिया। अब ये इसका सेल्फ लूप हो गया। ठीक, अब आप जानते हैं अगर कोई चीज़ सेल्फ लूप पे हो तो वो स्टार में लिखी जाती है। ठीक, तो इसकी जो रेगुलर एक्सप्रेशन हो जाएगी क्या हो जाएगी, ये सेल्फ लूप है ना, तो one plus zero one star zero, ज़ीरो वन स्टार, ठीक। ये क्या है, ये इसके रिगार्डिंग एक ये लीस्ट यानी कि क्या ऑड नंबर ऑफ जीरो के रिगार्डिंग क्या है, एक रेगुलर एक्सप्रेशन है। अब ये देखिए कि ये पूरी स्ट्रिंग कहीं odd number of zero generate कर रही है, कर रही है पूरे पर स्टार, यानी कि ये पहली बार में अगर नल जनरेट कर देता है और ये भी नल जनरेट कर देता है तो इसकी वैल्यू क्या जीरो आ रही है। देखा, तो इसने क्या है लीस्ट स्ट्रिंग एक सिंगल जीरो क्या है, क्या कर दिया यहाँ पे जनरेट कर दिया, ठीक। आई होप आपके ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ऐसे ही एक और क्वेश्चन देखते हैं छोटा सा। Write a regular expression for all string containing exactly two A's, exactly two A. तो जाहिर सी बात है दो एक्सेप्ट, दो ए को एक्सेप्ट करा दो। आपको फिर एक और बार बता देता हूं कि रेगुलर एक्सप्रेशन निकालने के लिए अदर ये मैटर नहीं करेगा आप क्या N F A D F A देख रहे हैं, कुछ नहीं, ठीक। आप दो ए आपने एक्सेप्ट करा दें, ठीक। अब इनके रिगार्डिंग आपने क्या रेगुलर एक्सप्रेशन जाहिर सी निकाल दी डायरेक्टली, ठीक। Thank you.